अरे अब तो मेरा गैस पास हो रहा है, पेट सही हो जाएगा मेरा।
छी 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 सुरेश जी, आपने कितनी गंदी बदबू छोड़ी है। बाप रे बाप, मेरी तो नाक एकदम सड़ गई। आपने क्या क्या खा रखा था रात में, छी।
अरे सुषमा जी अब आप चुप रहिए, देखिए मेरा पेट अब सही भी हो गया।
हेलो दोस्तों, Sushma Surabhi ki kahani में आप सभी का स्वागत है। तो जैसा कि आप जानते हैं, ये है सुषमा का घर। तो चलिए देखते हैं दोस्तों कि आज की कहानी में क्या होता है। तो अब कर लेंगे, चलो मैं जल्दी से नाश्ता तैयार कर लेती हूँ। सुषमा अपने मन में बड़बड़ाती रहती है, तभी सुरेश का भी नींद खुलने लगता है।
अरे अरे ये पेट तो मुझे परेशान कर दिया, रात भर अच्छे से सोने भी नहीं दिया, इतना दर्द कर रहा था। शादी में मैं ऐसा क्या खा लिया, मुझे तो शादी में जाना ही नहीं चाहिए था। ये पेट तो मुझे परेशान कर दिया, रात में भी इतना दर्द था, अभी भी आराम नहीं है। चलो मैं चल के फ्रेश हो जाता हूँ, हो सकता है फ्रेश होने के बाद थोड़ा पेट में आराम हो जाए। चलो जल्दी से उठता हूँ मैं। अरे अरे ये मेरे पेट को क्या हो गया, ये कितना ज़्यादा फूल गया है, जैसे लग रहा है कि कद्दू की तरह ये तो हो गया। अब मैं क्या करूँ, इतना मेरे पेट में दर्द भी हो रहा है, बहुत भारी लग रहा है, तो रात से ज़्यादा मुझे दिक्कत हो रही है। चलो जल्दी से मैं जाके फ्रेश होता हूँ, फ्रेश होने के बाद शायद मेरे पेट में आराम हो।
अरे अरे सुरेश जी, ये क्या हो गया, आपका पेट में कितनी गैस भर गई है, जैसे लग रहा है एकदम गुब्बारा बन गया ये। तो मैंने कहा था कि आप जाके डॉक्टर को दिखा दीजिए या डॉक्टर को बुला लीजिए, आपने तो सुना ही नहीं मेरा बात। अब क्या होगा आपको, अब कितनी परेशानी होगी। अरे बाप रे, इनके पेट तो ऐसे फूला हुआ है जैसे लग रहा है कि इनका नौवां महीना होने को है। <laughs> अरे अरे सुरेश जी, जाइए जाके फ्रेश हो जाइए, हो सकता है फ्रेश होने के बाद आपके पेट में थोड़ा आराम हो जाए।
अरे अरे सुषमा जी आप भी ना, मैं कितना परेशान हूँ, मेरे पेट में कितना दर्द हो रहा है और आपको मजाक सूझ रहा है, आपको कुछ समझ में नहीं आता है क्या? चलो छोड़ो इनको, इनके तो मजाक ही बस करने आता है। चलो मैं जल्दी से चल के फ्रेश होता हूँ, शायद फ्रेश हो जाने के बाद मेरे पेट में आराम हो। इस पेट ने तो मुझे एकदम परेशान कर दिया। अरे बाप रे, मैं क्यों गया शादी में, मैं तो बहुत ज़्यादा पछता रहा हूँ। चलो जल्दी से मैं चलता हूँ टॉयलेट में।
सुरेश बड़बड़ाता हुआ टॉयलेट की तरफ चला जाता है।
चलो चलो मैं जल्दी से फ्रेश हो जाता हूँ। अरे बाप रे, बहुत दिक्कत हो रहा है मुझे, ये दर्द तो और बढ़ता ही जा रहा है, मैं क्या करूँ।
अरे लगता है सुरेश जी को ज़्यादा ही दिक्कत हो रहा है। चलो मैं जल्दी से किचन में चलती हूँ, चल के वहीं सब्जी काट के सब्जी बना लूँगी। चलो जल्दी से चलती हूँ, सुरेश जी की तबीयत अच्छी हो जाए, नहीं तो इनको कितनी परेशानी होगी। रात में भी वो बहुत ज़्यादा ही परेशान थे।
सुषमा रसोई में काम करती रहती है, तभी सुरेश भी बाथरूम से आ जाता है।
अरे अरे मैं तो फ्रेश भी हो गया, लेकिन फिर भी ये पेट में तो आराम बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। ये तो ऐसा का वैसा ही बना हुआ है। क्या करूँ, चलता हूँ, चल के आराम करता हूँ। सुषमा जी से कहता हूँ कि इनो घोल के दें, शायद इनो पीने के बाद थोड़ा मुझे आराम हो। चलो जल्दी से मैं चलता हूँ, अब तो खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा मुझसे। अरे सुषमा जी सुनिए ना, यहाँ पर सुषमा जी कहाँ हैं आप? आइए यहाँ पर पहले।
अरे हाँ हाँ सुरेश जी मैं आती हूँ, बोलिए ना क्या करूँ। मैंने कहा था डॉक्टर को दिखा लीजिए, लेकिन आप सुनते ही नहीं, अब क्या करूँ मैं।
अरे सुषमा जी जाइए जल्दी से इनो घोल कर लाइए।
अरे ठीक है सुरेश जी ठीक है, मैं जाती हूँ जल्दी से इनो लेकर आती हूँ। तभी राजू और प्रीति भी सोकर उठ जाते हैं। अरे अरे राजू देखो तो पापा का पेट कैसा फूला हुआ है, एकदम बलून बना हुआ है। पापा अकेले अकेले रात में शादी में गए थे, हमें नहीं लेके गए थे, इसी वजह से पापा लग रहा है इतना ज़्यादा खाना खा लिए कि उनका पेट बलून बन गया है राजू। <laughs>
हाँ दीदी, पापा का पेट बलून बलून बलून, पापा का पेट बलून बलून बलून।
अरे राजू पापा के पास नहीं जाते हैं, पापा को कितना दर्द हो रहा है, पापा ज़्यादा परेशान है, हमें डांट भी देंगे। चलो हम लोग जल्दी से चल के कमरे में बैठ जाते हैं, नहीं तो डॉक्टर आएंगे तो पापा का
को सुई लगाएंगे तो हमें भी लगा देंगे। देखा था ना मम्मी हमें ले जाके सुई लगवा दी थी, फिर लगा देंगे। चलो राजू हम लोग जल्दी से यहाँ से भागते हैं।
हाँ दीदी चलो भागते हैं, सुई नहीं लगवाना, सुई नहीं लगवाना।
चले चले राजू हम लोग यहाँ से चलते हैं जल्दी से। राजू और प्रीति सुई के डर से भागकर जाकर कमरे में छिप जाते हैं। यहीं पे रहना राजू, बिल्कुल भी बाहर नहीं जाना, ठीक है ना?
हाँ हाँ दीदी, हाँ हाँ दीदी।
अरे सुरेश जी लीजिए, मैंने इनो घोल के ले आया है, जल्दी से इसको पी लीजिए। अरे सुरेश जी उठ के बैठ जाइए, मैं ही आपको पिला देती हूँ। इनो पी लीजिए, पी के थोड़ा देर आराम करिए, हो सकता है इनो पीने से पेट में आराम हो जाए आपके। अरे सुरेश जी अब लेट जाइए, लेट कर थोड़ी देर आराम करिए, देखिएगा थोड़ी देर बाद आपके पेट में बिल्कुल आराम हो जाएगा। मैं जाती हूँ, आप लेट कर आराम करिए।
अरे अरे सुषमा जी यहाँ आइए ना, देखिए कितना देर हो गया मुझे इनो पिए हुए, लेकिन अभी मुझे आराम नहीं हुआ।
अरे हाँ हाँ सुरेश जी सच में आपका पेट तो ऐसे ही फूला हुआ है, अब क्या करती हूँ मैं ना, डॉक्टर को फ़ोन करती हूँ, डॉक्टर के पास ही चलना पड़ेगा, या तो मैं उन्हें बुला लेती हूँ, वो दवाई देंगे तो आपका पेट में आराम हो जाएगा।
अरे हाँ हाँ सुषमा जी जल्दी करिए, जाइए जल्दी से डॉक्टर को फ़ोन करिए, बुलाइए ना, मुझे बहुत ज़्यादा ही दिक्कत हो रही है।
अरे हाँ हाँ सुरेश जी आप परेशान मत होइए, मैं जल्दी जाके डॉक्टर को फ़ोन करती हूँ।
अरे सुरेश जी, मैंने नर्स को फ़ोन किया था, नर्स ना यहीं पास में ही आई हुई है किसी मरीज़ को देखने के लिए। मैंने बता दिया कि आपके पेट में गैस बना हुआ है, ये दवाई लेकर आती ही होगी, बस थोड़ी देर में नर्स आ जाएगी यहाँ पर। सुषमा और सुरेश नर्स का इंतज़ार करते रहते हैं, तभी सामने से नर्स भी आने लगती है। अरे अरे सुषमा जी लीजिए, मैं दवाई लेकर आ गई। अरे ये क्या हुआ, इनका पेट तो कुछ ज़्यादा ही फूला हुआ है, इनके पेट में तो बहुत ही ज़्यादा गैस बना हुआ है, पता नहीं इस दवाई से आराम होगा कि नहीं होगा। इन्हें तो लगता है हॉस्पिटल लेकर जाना पड़ेगा। पहले इस दवाई को खिला दीजिए, अगर आराम नहीं होता है तो फिर एम्बुलेंस बुलाएंगे और इनको हॉस्पिटल लेकर चलेंगे, ठीक है ना? अरे हाँ हाँ जल्दी दीजिए, मैं इन्हें दवाई खिला देती हूँ जल्दी से।
अरे जल्दी से मैं दवाई खा लेता हूँ, मुझे जल्दी से इससे आराम मिल जाता ना, मैं बहुत परेशान हो गया हूँ। अरे अरे नर्स देखो ना कितना देर हो गया मुझे दवाई खाए हुए, मुझे आराम नहीं हुआ। जल्दी से आप एम्बुलेंस को फ़ोन करिए, एम्बुलेंस आएगी तो मैं डॉक्टर के पास चलूँगा। मुझे अब बिल्कुल भी आराम नहीं हो रहा, अब मुझे बहुत ज़्यादा ही दिक्कत हो रही है।
अरे हाँ हाँ सुरेश जी, आप परेशान मत होइए, मैं सुषमा जी को बोलती हूँ। मैं तो मोबाइल वहीं छोड़ दी जहाँ मैंने मरीज़ को देखा था। रुकिए मैं सुषमा जी से कहती हूँ ये एम्बुलेंस को फ़ोन करेंगी।
अरे सुषमा जी जाइए जल्दी से एम्बुलेंस को फ़ोन करिए, अब मुझे बहुत ज़्यादा ही दिक्कत हो रही है।
अरे हाँ सुषमा जी जाइए जल्दी से एम्बुलेंस को फ़ोन करिए, जल्दी से बुलाइए एम्बुलेंस को। अरे हाँ हाँ मैं जाती हूँ, मुझे पहले ही इनको डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए था, पहले ही मुझे एम्बुलेंस को फ़ोन कर देना चाहिए था। चलो मैं जल्दी से जाके एम्बुलेंस को फ़ोन करती हूँ। अरे सुरेश जी आप परेशान मत होइए, मैंने एम्बुलेंस को फ़ोन कर दिया, बस अभी ही एम्बुलेंस आती होगी, फिर हम लोग तुरंत डॉक्टर के पास चलेंगे। आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए। सभी लोग बैठ के एम्बुलेंस का इंतज़ार करते हैं, तभी सामने से एम्बुलेंस भी आने लगती है।
अरे अरे मैं एम्बुलेंस लेकर आ गया, आप लोग बैठी क्यों हैं? चलिए जल्दी से एम्बुलेंस में आप लोग भी बैठिए। मरीज कहाँ है मुझे बताइए, मैं एम्बुलेंस में लेकर चलता हूँ मरीज को। अरे अरे इनकी हालत तो कुछ ज़्यादा ही ख़राब है, चलो मैं जल्दी से इनको एम्बुलेंस में बिठा देता हूँ। आप लोग भी आइए जल्दी से बैठिए, आप लोग जिसको चलना है जल्दी से चलिए साथ में मेरे।
सुरेश के साथ साथ सुषमा और नर्स भी एम्बुलेंस में बैठ जाती हैं और एम्बुलेंस वहां से चली जाती है। तो एम्बुलेंस हॉस्पिटल पहुंच जाती है सुरेश को लेकर।
अरे अरे हॉस्पिटल आ गया, चलिए उतरिए जल्दी से, आप लोग जल्दी से बाहर आइए, फिर मैं मरीज को भी उतारता हूँ। चलिए निकलिए जल्दी एम्बुलेंस से बाहर आप लोग। चलो चलो जल्दी से मैं मरीज को लेकर अंदर चलता हूँ, मैं जाता हूँ मरीज को लेकर अंदर, आप लोग भी आ जाइए। अरे अरे चलो अच्छा हुआ मैं हॉस्पिटल आ गया, चलो जल्दी से अब मुझे हॉस्पिटल के अंदर लेकर चलो, मेरे पेट में बहुत ज़्यादा ही दर्द है।
अरे हाँ हाँ भाई हाँ, आप तो हॉस्पिटल आ ही गए हैं, चलो अब अंदर ही भी चलते हैं, आप इतना क्यों परेशान हो रहे हैं, चलिए अब अंदर लेकर चलते हैं, डॉक्टर देख लेंगे तो आपका पेट जल्दी से आराम हो जाएगा। चलो चलो जल्दी से मैं इनको लेकर अंदर चलता हूँ। चलो मैं तो मरीज़ को लेकर अंदर आ गया हूँ, जल्दी से इनको बेड पर सुला देता हूँ। चलिए मैं आपको बेड पर सुला देता हूँ और जाकर डॉक्टर को बता देता हूँ, डॉक्टर आकर आपको देख लेंगे तो आपकी तबीयत अच्छी हो जाएगी। आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए, आप थोड़ी देर और बर्दाश्त कर लीजिए, बस डॉक्टर को बुलाता हूँ, डॉक्टर आपको देख लेंगे और आपकी तबीयत अच्छी हो जाएगी जल्दी से। अरे हाँ हाँ जाइए ना, जल्दी से डॉक्टर को भेजिए, अब मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है, मैं बहुत देर से परेशान हूँ, पेट का दर्द तो बढ़ता ही जा रहा है, जैसे जैसे समय बीत रहा है दर्द बढ़ता ही जा रहा है, जाइए जल्दी से डॉक्टर को बुला कर लेकर आइए। अरे हाँ हाँ मैं जाता हूँ, जल्दी से डॉक्टर को बुला कर लाता हूँ, आप अभी तो आए हैं, बस थोड़ी देर रुकिए, मैं डॉक्टर को बुला कर लेकर आता हूँ, आप परेशान क्यों हो रहे हैं, बस अभी डॉक्टर आ जाएंगे। चलो चलो मैं जाता हूँ, जल्दी से डॉक्टर को बता देता हूँ, इनकी तबीयत सच में ख़राब ज़्यादा ही हो रही है, इनका पेट तो बढ़ता ही जा रहा है और इनका दर्द भी लग रहा है बढ़ता जा रहा है, इसीलिए ये परेशान हो गए। चलो मैं जल्दी से जाकर डॉक्टर को बता देता हूँ, डॉक्टर आकर इनको देख लेंगे तो इनकी तबीयत भी जल्दी से अच्छा हो जाएगा।
अरे अरे सुरेश जी, आपका पेट तो और भी ज़्यादा ही मुझे बढ़ता हुआ लग रहा है। अरे बाप रे, जल्दी से डॉक्टर आएँ और आपको देखें तो आपकी तबीयत अच्छी हो जाए।
अरे हाँ हाँ सुषमा जी, सच में मेरा दर्द भी बढ़ता जा रहा है, डॉक्टर बस जल्दी से आ जाते हैं, मुझे देख लेते, अब तो मुझसे ये दर्द बर्दाश्त ही नहीं हो रहा है।
अरे हाँ हाँ सुरेश जी, आपने इतनी देर बर्दाश्त किया, बस थोड़ी देर और, बस डॉक्टर आते ही होंगे। अब तो हम लोग हॉस्पिटल आ गए ना, अब डॉक्टर आएंगे आपको देख लेंगे और आप जल्दी से ठीक हो जाएंगे। अरे सच में सुरेश जी कब से कितना बर्दाश्त कर रहे हैं, कितना दिक्कत हो रहा होगा इनको, ये तो बहुत ज़्यादा ही परेशान है। चलो मैं बैठ जाती हूँ, बस जल्दी से डॉक्टर आ जाते हैं और इनको देख लेते हैं। सुषमा और सुरेश डॉक्टर का इंतज़ार करते रहते हैं, तभी वहाँ पर डॉक्टर भी आ जाते हैं।
अरे अरे मरीज की हालत तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, चलो जल्दी से मैं इनको देख लूँ क्या दिक्कत हो रही है इनको।
अरे डॉक्टर अच्छा हुआ आप आ गए, जल्दी से इनको देखिए ना, इनके पेट में कितना ज़्यादा गैस बना हुआ है, इनका पेट तो एकदम फूलता ही जा रहा है, एकदम गुब्बारे की तरह फूल गया है, जल्दी से देखिए ना।
अरे अरे आप लोग परेशान मत होइए, मैं आया हूँ उनको देखने ही ना, आप बैठे रहिए थोड़ा देर शांति से, मैं इनको देख लेता हूँ इन्हें क्या दिक्कत है, आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए, मैं इनको चेक कर लेता हूँ। अरे आपका पेट इतना ज़्यादा कैसे फूल गया बताइए पहले, आपको कब से दिक्कत है, कब से आपके पेट में दर्द हो रहा है, आप पहले पूरी बातें मुझे बताइए, फिर मैं आपको चेक कर लूँगा, उसके हिसाब से मैं आपको दवाइयाँ दूंगा, इंजेक्शन लगाऊंगा, जैसा होगा आपका कंडीशन वैसा ही मैं करूँगा।
अरे अरे डॉक्टर, रात से ही मेरे पेट में दर्द है, लेकिन रात में थोड़ा दर्द था और पेट भी नहीं फूला था। सुबह ये ज़्यादा फूल गया है। मैंने सुबह इनो भी पिया था और नर्स दवा लेके गई थी, मैंने ये भी खाया, लेकिन मेरे पेट को बिल्कुल भी आराम नहीं हुआ, जैसा था वैसा ही है बना हुआ।
सबसे पहले मुझे ये बताइए कि आपने डिनर में क्या क्या खाया था? कहीं आपने डिनर में कुछ उल्टा पुल्टा तो नहीं खा लिया था जिसकी वजह से आपके पेट में इतनी ज़्यादा एसिडिटी हो गई है और आपको इतना दर्द भी हो रहा है? सबसे पहले मुझे डिटेल में बताइए कि आपने क्या क्या खाया था। अरे डॉक्टर, मैं अपने दोस्त के भाई के शादी में गया था, वहीं पे मैंने पनीर की सब्जी, पूड़ी और गुलाब जामुन खाया था। साथ ही मैंने चाट वोट भी खा लिया था, पहले कॉफ़ी पिया था, यही सब मैंने कल डिनर में खाया था।
अरे अरे आपने चाट भी खा लिया, फुल्की भी खा लिया, उसके ऊपर से डिनर भी बहुत ही हैवी कर लिया, इसी की वजह से आपके पेट में इतनी ज़्यादा एसिडिटी हो गई। डिनर हमेशा हल्का फुल्का ही करना चाहिए। चलिए कोई बात नहीं, मैं आपको देख लेता हूँ, इसके हिसाब से मैं दवाई या इंजेक्शन दूंगा, आपका पेट में बिल्कुल जल्दी आराम हो जाएगा, आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए। चलिए सबसे पहले मैं चेक कर लेता हूँ। अरे हाँ हाँ डॉक्टर, जल्दी से चेक करिए, बहुत ज़्यादा ही मुझे परेशानी हो रही है। अरे हाँ हाँ चलो सबसे पहले मैं आपको देख लेता हूँ, आपके पेट में एसिडिटी ही हुई है, आपका पेट एकदम टाइट हुआ है। चलिए कोई बात नहीं, मैं इंजेक्शन भेज देता हूँ नर्स से, नर्स आपको इंजेक्शन लगा देगी, आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक हो जाएगी, ठीक है ना। तो मैं अब जाता हूँ, नर्स को भेजता हूँ। आपको रात से ही परेशानी थी तो आपको रात में ही हॉस्पिटल आना चाहिए था ना, इतनी देर किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे थे और उल्टा पुल्टा इनो दवाइयाँ ये सब कर रहे थे। आपको सबसे पहले अगर कोई दिक्कत हो तो हॉस्पिटल आना चाहिए, ठीक है ना। देखिए क्या हो गया, आपके लापरवाही से आपकी दिक्कत कितनी ज़्यादा बढ़ गई है। अरे हाँ हाँ डॉक्टर, आगे से मैं ध्यान रखूँगा, अब कभी भी ऐसी लापरवाही मैं नहीं करूँगा। चलो चलो जल्दी से जाकर मैं नर्स के हाथ से इंजेक्शन भेज दूँ, नर्स आके इनको इंजेक्शन लगा दे तो इनकी तबीयत भी ठीक हो जाए, बहुत ज़्यादा ही ये परेशान हो गए हैं।
अरे अरे सुरेश जी देखिए, मैंने कहा था ना कि रात में ही चलिए डॉक्टर के पास, आप सुने ही नहीं, डॉक्टर भी आपको डांट रहे थे ना, आप मेरी बात एक भी नहीं सुनते, अगर रात में आ गए रहते तो इतनी दिक्कत नहीं होती।
अरे सुषमा जी रहने दीजिए, अभी कुछ मत बोलिए, अभी मेरी तबीयत ठीक नहीं है और आप कुछ ना कुछ बोली ही जा रही है, चुप रहिए, अब चुपचाप बैठिए।
सुषमा और सुरेश आपस में बातें करते रहते हैं, तभी नर्स भी वहाँ इंजेक्शन लेकर आ जाती है। चलो चलो चल के मैं जल्दी से इनको इंजेक्शन लगा देती हूँ, ये बहुत ज़्यादा ही परेशान है, इंजेक्शन लग जाएगा तो इनकी तबीयत अच्छी हो जाएगी। चलिए अब तैयार हो जाइए, जल्दी से मैं आपको इंजेक्शन लगा दूँ। इंजेक्शन लगाने के आधे घंटे बाद आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक हो जाएगी।
अरे नहीं नहीं, मैं इंजेक्शन नहीं लगाऊंगा, मुझे दवाइयाँ दे दीजिए, मैं इंजेक्शन नहीं लगवाऊंगा।
अरे अरे आप कैसे बच्चों की तरह जिद कर रहे हैं, इंजेक्शन नहीं लगाएंगे तो आपकी तबीयत कैसे ठीक हो गई? दवाई खा के आप देखे हैं ना आपकी तबीयत ठीक हुई?
अरे नहीं नहीं, कोई अच्छी दवा दे दीजिए ना, मैं इंजेक्शन नहीं लगवाऊंगा।
अरे सुषमा जी इनको समझाइए ना, देखिए कैसे बच्चों की तरह जिद कर रहे हैं, इंजेक्शन नहीं लगवाएंगे तो इनकी तबीयत कैसे ठीक होगी। अरे सुरेश जी आप क्या नाटक कर रहे हैं, आप जल्दी से इंजेक्शन लगवा लीजिए ना, रात से परेशान है फिर भी आप बच्चों की तरह जिद कर रहे हैं, जल्दी से इंजेक्शन लगवाइए, आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक हो जाएगी। कब से परेशान हो रखे हैं और परेशान भी कर रखे हैं।
ठीक है ठीक है, चलिए इंजेक्शन लगवा दीजिए, वैसे भी दर्द बहुत ज़्यादा हो रहा है, अब मुझसे सहा नहीं जा रहा है, लगा ही दीजिए मुझे इंजेक्शन।
अरे हाँ हाँ चलिए मैं लगा देती हूँ।
ओ ओ ओ।
अरे हो गया हो गया, आप कैसे बच्चों की तरह आ कर रहे हैं, देखिए हो गया, अब आपकी तबीयत सही हो जाएगी बिल्कुल। चलिए मैंने इंजेक्शन लगा दिया, अब आधे घंटे में इनका तबीयत बिल्कुल भी ठीक हो जाएगा, ठीक है ना। मैं जाती हूँ, आधे घंटे तक आप आराम करिए, आधे फिर आप एकदम ठीक हो जाएंगे। आधा घंटा हो जाता है और सुरेश की तबीयत भी ठीक हो जाती है।
अरे अरे देखो तो मेरा पेट एकदम सही हो गया, तबीयत भी मेरी ठीक हो गई, अब मेरे पेट में ना दर्द है और मेरा जो पेट फूला था वो भी सही हो गया।
अरे सुरेश जी आपने तो एकदम गैस छोड़ छोड़ के मेरी नाक ही सड़ा दी, तो आपका पेट सही नहीं होगा। हम्म, हम्म, आप भी ना क्या क्या खा रखे थे रात में, कितनी गंदी बदबू आ रही थी।
अरे सुषमा मेरी तबीयत रात से खराब है और आपको बस मजाक सूझा है, आप सुबह से मेरे साथ बस मजाक ही किए जा रही हैं।
जी तो दोस्तों अगर आज की कहानी आप लोगों को अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी ही प्यारी प्यारी कहानियाँ मैं आप लोगों के लिए आगे भी लाती रहूँगी। Thanks for watching.